नमस्कार, मैं हूँ सुमित शुक्ला, हिंदुस्तान समाचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ में हैं बॉलीवुड सिंगर, जैज सिंगर, या I am talking about Vasundhara V, जिन्होंने अभी धाकड़ फिल्म उसमें अपना एक म्यूजिक टाइटल सॉन्ग दिया है। चलिए हम आपको उनसे मिलवाते हैं। वसुंधरा जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए।
Thank you Sumit, such a pleasure talking to you.
First of all मैं ये कहना चाहता हूँ कि फाइनली आप बॉलीवुड में आ गए हैं। आपने भले धाकड़ फिल्म में एक बॉक्स ऑफिस उसका कलेक्शन इतना ठीक नहीं रहा, बट एक आपके सॉन्ग की बात करूँ तो एक तरीके से पूरा धमाल मचा के रखा हुआ, तो मतलब कैसा फील हो रहा है आप?
मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे अ, मेरी पहली अपॉर्चुनिटी बॉलीवुड में इस गाने अ, के साथ हुई, क्योंकि इस गाने का मैसेज बहुत ही स्ट्रांग है और अ, जो मैं अ, मेरा जो कोर मैसेज है एज एन आर्टिस्ट, वो मैसेज और ये सॉन्ग का मैसेज बिल्कुल सेम है, that to empower yourself, to find your own strength within yourself, and that's why I am I am really lucky that this was my first project.
आपको ये धाकड़ का ये टाइटल सॉन्ग मिला कैसे?
तो एक्चुअली you know ये जो गाना बना ये बहुत लेट बना। फिल्म में generally I mean Rezi and Dhruv, they had all decided that the film is going to have this kind of international flavour. तो uh, और फिर साउंड ट्रैक भी उसी तरह से बना और उस साउंड ट्रैक से एक आइडिया निकला जो ये टाइटल ट्रैक बन गया एंड में जाके, मतलब almost was the last few months of the film. तो अम, अ, तब उन्होंने सोचा कि एक स्लाइटली डिफरेंट आवाज़ भी कास्ट करें और फिर ध्रुव ने फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि you know just come and try out for this song because I think your voice will suit it. And uh, सबसे अच्छी चीज़ उन्होंने ये कही, उन्होंने कहा कि be yourself, just come to the studio and just sing from your heart. तो uh, मेरे लिए तो obviously it was quite scary, क्योंकि हिंदी में मैं पहली बार गा रही थी और फिर you know ये क्वाइट मेन स्ट्रीम एक गाना है, तो फिर मैंने सारे वर्ड्स की, वो उर्दू में इतने सारे वर्ड्स थे, तो वो सब कुछ मतलब प्रॉपरली इंटरनलाइज करना, उनका डिक्शन प्रॉपरली, क्योंकि अम, मेरे लिए पहली बार थी, तो I had I had to do it right. I didn't want to you know say oh I am new, तो मैं मतलब जैसे भी कर दूँ। तो uh, घर पे बैठ के बहुत प्रोनाउंसिएशन और वो सब प्रैक्टिस की मैंने, and I went and and thankfully it got approved, so that's how it happened.
आपका एक यूट्यूब चैनल भी है, मैंने देखा था। तो कहीं ना कहीं आई थिंक सो कि यूट्यूब सोशल साइट्स एक न्यू, चाहे मैं एक्टर्स की बात करूँ, चाहे मैं सिंगर्स की बात करूँ, करूँ, उनको एक प्लेटफॉर्म प्रदान कर रहा है, you know, अपने आप को एक एक्सपोज करने के लिए कि हम भी यहाँ हैं। इस बात से आप कितना सहमत हैं?
It's a double edged sword क्योंकि uh, इसमें इतने सारे लोग भी हैं कि आप खो सकते हैं यूट्यूब में, और अगर आपने ठीक से स्ट्रैटेजाइज करके किया तो यूट्यूब एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बन सकता है। मेरे लिए uh, अब से पहले मैं mostly jazz, R and B, soul गा रही थी, तो a lot of my audience is also abroad, तो मेरे लिए ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म रहा क्योंकि I can reach audiences abroad without physically going there. So, uh, I think for me YouTube is definitely a blessing.
अब जैसे कि आप, अ, अकॉर्डिंग टू सोर्सेज आप एक इंटरनेशनल लेवल पे भी काम कर रहे हैं, तो उससे जुड़ी कुछ बातें बताइए।
हाँ जी, उससे जुड़ी कुछ बातें। हाँ जी, uh, अभी, um, as one of the songs that's going to come out soon, uh, there's this very interna- uh, inter- interesting international collaboration. Uh, Delhi में, uh, गौरव चिंतामणि है एक म्यूजिक प्रोड्यूसर, उन्होंने ये, uh, लीड किया है, और, uh, कीथ कार्लॉक एक बहुत ही, uh, मैसिव ड्रमर है, uh, वो, uh, जॉन मेयर के साथ, उन्होंने टोटो के साथ, स्टिंग के साथ बजाया हुआ है, और, uh, वो इस गाने में ड्रम्स बजा रहे हैं। अम, uh, टॉम वॉल्श एक ट्रम्पेट प्लेयर हैं यूके के, बहुत ही इनक्रेडिबल हैं, और उन्होंने हॉर्न पार्ट्स बनाए, और ये गाना एक बहुत funky full on dance track बनेगा। तो we are very excited about this. गाना रेडी है अभी, बस फाइनल स्टेजेस में है, तो एक दो महीने में तो I definitely let you know.
हम भी वेट करेंगे उसका, हम भी वेट करेंगे उसका। <laughs> आपने काफी म्यूजिशियंस के साथ काम किया, तो पर्टिकुलर अगर आपसे बोला जाए कि किसी एक बेस्ट म्यूजिशियंस को आप सिलेक्ट करें जिनके साथ आप मीन्स आने वाले डेज या हमेशा करना चाहते हैं, आप किसको चुनेंगे? थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, बट जवाब तो देना पड़ेगा आपको इसका।
बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है <laughs> क्योंकि, अम, मेरे, मेरे सारे मेंटोर्स जो हैं वो म्यूजिक इंडस्ट्री के ग्रेट्स रहे हैं, और, अम, अ, मेरे पहले मेंटोर लुई बैंक्स हैं, और, अ, ज-, उन्होंने सबसे पहले, मैं बहुत बहुत सालों पहले मैं एक, एक एल्बम रिकॉर्ड करने आई थी यशराज फिल्म्स में, और, अम, उनके जो हेड इंजीनियर थे शांतनु हुडलीकर, उन्होंने कहा था कि you know Louis Banks has to play on your song, और मैं उनको जानती नहीं थी तब।
<laughs>
उन्होंने उनको इनवाइट किया एंड, uh, उन्होंने, uh, not just one song but two songs पे बजाया, और उसके बाद से वो हमेशा टच में रहे। उन्होंने हमेशा मुझे टिप्स दी कि ये प्रैक्टिस करो, ऐसे करो, ऐसे बेटर हो। और, um, ओवर द इयर्स उसके बाद संजय दिवेचा, uh, रंजीत बारोट, uh, ऑफ कोर्स ध्रुव घानेकर, ये सब, uh, uh, they kept inviting me for projects, but I also took these as learning opportunities.
hmm.
और मैंने इतना कुछ सीखा है इनसे, मैं, मैं बता नहीं पाऊँगी। And so, uh, I'm also lucky that I've also worked with them in the past, and I would love to continue doing that because there is no other way to grow than, you know, to have your gurus as your working partners.
आप इंडिया से बाहर भी परफॉर्म करते हैं, तो कहीं ना कहीं इंडियन म्यूजिक को हम एक हॉलीवुड या you know एक अ, दूसरी इंडस्ट्री में कहीं हम पहचान तो नहीं दिला रहे हैं?
एक्चुअली इंडियन क्या है ये एक बहुत हाइब्रिड डेफिनेशन है, क्योंकि इंडियन uh, होने का मतलब बहुत कुछ है। एक है ट्रेडिशनल, uh, जो चीजें ट्रेडिशनली होती आ रही हैं उनको अलाइव रखना, ये एक बहुत बड़ा रोल है। लेकिन ये एक और सेगमेंट ऑफ इंडियंस है जो हम स-, जो सब इंग्लिश एजुकेटेड, जो सब pop rock and soul music सुनते हुए बड़े हो रहे हैं, जो सब नूडल्स और पिज्जा और ये सब खाते हुए बड़े हो रहे हैं, जिनकी, जिनकी कल्चरल इन्फ्लुएंसेस सिर्फ इंडियन नहीं है। और ये, अ, इंटरनेशनली सब हमको एक hybrid culture, um, uh, they are already, uh, recognizing us as a hybrid culture. So, uh, Indianness is a very, uh, complex and a vast thing. And, uh, and, uh, the thing is that, you know, um, um, even though मैं इंग्लिश में ज़्यादा, मैं सोचती इंग्लिश में हूँ, मैं गाती इंग्लिश में हूँ, लेकिन मेरी जो ईथॉस है, मेरी जो स्पिरिचुअलिटी है, ये सारी बहुत इंडियन है। तो ये सारी चीज़ें इन्फ्यूज हो जाती है मेरी लैंग्वेज में। और, uh, and that is the, the, uh, type of Indian that I am taking to the world.
आप अपनी म्यूजिक वीडियोस में परफॉर्म भी करते हैं, एज एक्टिंग भी करते हैं, तो आने वाले टाइम पे ऐसा तो नहीं कि वसुंधरा हमें किसी फिल्म में नजर आए, जैसे अ, सोफिया की मैं बात करूं, चाहे मैं दूसरे अदनान सामी यू नो और काफी एक्टर्स हैं, तो ऐसा तो नहीं है?
मेरी एक्टिंग स्किल्स बहुत ही बकवास है।
नहीं, ऐसा नहीं है, हमने जो आपका म्यूजिक वीडियो देखा था
<laughs> ऐसा तो मुझे लगता नहीं है कि कोई भी मुझे एक्टिंग के लिए चूज करेगा, क्योंकि मैं खुद को नहीं चूज करूंगी। मेरी एक्टिंग बहुत खराब है। <laughs>
नहीं, आने वाले दिनों में तो हो सकता है, वो तो सब हो जाता है, वो तो सब हो जाता
हाँ, it's, it's, it's a new skill, no? It's a पूरा न्यू एक स्किल एक सीखना पड़ेगा। Let's see, who knows what the future holds. <laughs>
है। <laughs> अब थोड़ा हम एक जैसे दिल्ली के दिल्ली गवर्नमेंट के साथ आप काम कर रहे हैं, दिल्ली गवर्नमेंट बेसिकली म्यूजिक इंडस्ट्री पे एक बहुत बड़ा यू नो एक मिशन लेके चल रही है कि नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक उन्होंने म्यूजिक का एक स्ट्रीम, एक कोर्स बना दिया है। तो कहीं ना कहीं ये उन लोगों के लिए तो एडवांटेजेस नहीं है कि जो लोगों को एक रास्ता नहीं मिलता था, मतलब जैसे हम अपने टाइम की बात करें या हम आज से दस साल पहले की बात करें तो इतना स्कोप नहीं था ना, एक्टिंग के इंस्टीट्यूट्स थे ना इतने म्यूजिक यू नो स्कूल्स थे, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एक अच्छा एक यू नो एक रास्ता एक रास्ता दे रही है। ऐसा तो नहीं है कुछ?
एग्जैक्टली एग्जैक्टली ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है।
तो आप क्या बोलेंगे इसके बारे में?
और ये एक बहुत ग्राउंड ब्रेकिंग मूव है एजुकेशन में, क्योंकि स्कूल का एंटायर पर्पस होता है कि बच्चों को एक फ्यूचर दे, और हर बच्चा साइंस या कॉमर्स या आर्ट्स करके अपनी फुल पोटेंशियल, और ninth to twelfth prime years होते हैं, और एक और इस समय जब हम अपना you know full effort लगाते हैं अपनी एक्चुअल टैलेंट्स को ग्रो करने में, तो उसमें आगे जाके मतलब they get a really strong footing in the world. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल म्यूजिक इंस्टीट्यूट एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है दिल्ली में, और उनको ये टेंडर मिला हुआ है जो म्यूजिक एंड विजुअल आर्ट्स के कोर्स को um, uh, करना, और इसका जो एंटायर वेस्टर्न म्यूजिक करिकुलम है और जो टीचर की ट्रेनिंग है वो uh, मुझे करने को uh, दिया गया है। And we are very excited about this, क्योंकि आगे जाके एक्चुअली क्या होता था ना कि जो बच्चे अफोर्ड कर पाते थे वो स्कूल के बाद जाके म्यूजिक सीखते थे या फिर थिएटर सीखते थे, लेकिन अब उनको और अब एक्सेसिबल बन गया है, हर बच्चा स्कूल जाके जिसके पास म्यूजिक का एप्टीट्यूड है वो he can become a professional level or at least a hireable singer by the time he graduates from school. ये एक बहुत बड़ी बात है फाइनेंशियली भी, और हमारे म्यूजिक इंडस्ट्री को इससे बहुत कुछ मिलेगा, बहुत सारे आर्टिस्ट मिलेंगे, और इसमें ग्रोथ सब सबका भला है इसमें। I am very very proud of this.
कहीं ना कहीं कुछ ऐसे लोग भी, ऐसी सोसाइटीज भी हैं जो फ़िल्म इंडस्ट्री, म्यूज़िक इंडस्ट्री को इतना इम्पोर्टेंस नहीं देती हैं, तो I think कि उनकी एक मेंटेलिटी पे भी फ़र्क पड़ेगा।
Absolutely, absolutely. और आर्ट्स एक्चुअली एक कल्चर की सोच उसके आर्टिस्ट्स होल्ड करते हैं। Artists are the historians, the true historians of a culture. और कल्चर की जो आइडियोलॉजी होती है वो सब आर्ट्स में दिखाई देती हैं। और इनफैक्ट बहुत सारे कंट्रीज हैं अब्रॉड जिन जो म्यूजिक को बहुत सेंट्रल रोल देते हैं अपने सेकेंडरी एजुकेशन में।
हम्म।
तो अब अब उन कंट्रीज में से इंडिया भी हो गया है, and I am very proud about it.
हम्म, हम्म। अ, मैं आपसे आपके नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स के बारे में पूछना चाहता हूँ, इंटरनेशनल जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके अलावा।
Uh, अभी तो मैं because ये एजुकेशन uh, वाला जो प्रोजेक्ट है ये इतना हैवी है, I can't tell you how many hours a day I am working on this. इसके लिए अभी थोड़ा सा हॉल्टेड है uh, बाकी सब कुछ, क्योंकि इसमें मुझे पूरा अपना like time and all my passion is going into this. लेकिन towards the end of the year I will be writing more music and I will be performing a lot more out here in Bombay, in Delhi, which is my home city. And, uh, and, uh, this is and, and I, I keep pushing independent music and also being very active in it. तो ये तो चलते ही रहेगा।
बेसिकली आप दिल्ली से हैं, तो आप क्या किसी से इंस्पायर्ड हुए थे कि अ, जैसे हम किसी को एक अपना you know godfather तो नहीं, हम किसी से इतने इंस्पायर्ड रहते हैं कि जैसे हम उनको फॉलो करते हैं, तो आप किसी सिंगर से फॉलो रहे हैं, उनको देखकर आप आगे बढ़े हैं म्यूज़िक इंडस्ट्री में, ऐसा कुछ हुआ है? या किसी ने कुछ सजेशन दिया है ऐसा कुछ?
दिल्ली में अ, बहुत सारे सिंगर्स एक्चुअली एक रॉक बैंड था देम क्लोन्स और अ, अ, और फिर ए, एक और बहुत ही इनक्रेडिबल बैंड है अद्वैता। जब मैं छोटी थी ये सारे मेरे दोस्त भी थे, हम सब एक क्वायर में थे, लेकिन वो लोग they they were already performing professionally as bands and I was very very inspired by them क्योंकि जब इंस्पिरेशन बहुत पास से मिलती है ना, तब खुद भी करने का मन करता है। जैसे किसी और कंट्री में कोई दिख गया, हम सोचते हैं कि अच्छा वो तो ऐसा करते हैं, हम नहीं कर पाएंगे। लेकिन जब आसपास के लोग कुछ बहुत अच्छा कर रहे होते हैं तब अपने अंदर वो करेज आ जाती है कि मैं भी कर पाऊंगी। सो दे
नहीं, थोड़ा हम जेलस भी होते हैं, थोड़ा हम जेलस भी होते हैं कैसे, पर एक ये पॉजिटिव मोटिवेशन रहता है, अरे यार उससे भी आगे निकल के दिखाएंगे, ऐसा भी होता है कुछ।
Absolutely, absolutely.
<laughs>
You must surround yourself with your heroes. <laughs>
हाँ, वो तो है, वो तो है। <laughs> अ, अब मैं अ, एक लास्ट क्वेश्चन मेरा आपसे है कि आप हमारे व्यूअर्स के लिए कुछ अपने एक इम्प्रेसिव वॉइस से कुछ चार लाइनें सुनाइए।
Okay, okay.
चार नहीं, आठ लाइनें सुनाइए।
आठ लाइन है, ठीक है, मैं काउंट करके सुनाऊंगी।
<laughs>
<laughs> Uh, okay. What would you say if I told you about a love too good to be real? Would you decide that you've heard it a million times? Oh, you throw up your hands, never understand, turn and walk away, cry another tear. La da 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 nine da da one. I was hoping for a road that would lead me home where I'm free, free to believe what is real to me, where I'm free, free to believe that he lives in me. Oh, no, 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 la, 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 da, da, na, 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 I'm free.
La, na, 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 I'm free.
Clap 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 क्योंकि बरसात का बरसात का मौसम चल मतलब सुहाना मौसम है, आपने और उस मौसम में चार चाँद लगा दिए अपने गाने से। रियली इम्प्रेसिव वसुंधरा जी।
Thank you so much, Sumit. Thank you.
और बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। हमें आपका एक महत्वपूर्ण
Thank you. It was such a joy talking to you.
Same here same here. तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं जल्द एक नए शख्स के साथ। नमस्कार।